वह प्सक्राइब स्ट्रेक्स होता है यह कितना चेंज आता है शेप में टुछ को कहते हैं इसको केते हैं टीक हैint फूरस लगाने पर कितना od तो हम देखते हैं यह तीन हों have a हूं टीकक है इसकी से सबसे पहले है कोई मर जब चैनल होगी उट चैनल दो है इसकी लेंध हु मैं इसका जादा सुग्यी सो गई है तो GHICA में क्रिंज आया है यही क्या हो जाएगा डल्ड ये क्या हो जाएगा beta parenthा और stream क्या होएगा सस्क्राइब होएगा systematically इसके गहीज जानी से इसके बाद 30 इस Zustर के अब यह हमारे कूछ तरीके से वाल्क करता है सबोस्ष मेरे पास कोई object इस तरएका है अब मैं इस पर force लगाता हूं इस direction में इस पर force लगाया तो object क्या होगा इस तरीके से इसमें change आया शेप में ठीक है तो original place तो इसकी यह थी लेकिन अभी यह original place से इसमें कुछ tangentials change आया है ठीक है यह जो change आया है इसी change को हम करते है delta x ठीक है और length कितनी थी इसकी originally healthy और यह change कितना आया इस पोजिशन से इस पोजिशन तक ठीक है कितना मुग करा यह delta x करा तो वह हमारे शेरिंग स्टेन है कोई भी object है और volume भी ठीक है अब मैं इस पर force लगाता हूं ठीक है अब जब मैं इस पर force लगेगा तो जो volume होती है ठीक है force लगने पर जो volume होती हो वो Mineral volume V, ठीक है? तो कितना Change आया है? वही हमारा क्या हो जागा Delta V, ठीक है, अब पॉर्स लगने के बाद यह इतना रह गया है? ठीक है, फॉर्स लगने के बाद ус वल्लिम हमारी Change हो के V-2 हो गई है ठीक है तो Delta V क्या होगा? Change Trustee Fitness Line Puis Final-Pίνous Initial और initially कितनी थी हमारी original वो थी delta V original sorry V थी ठीक है तो ये हमारा क्या होगा volumetric strain volumetric strain कितना होगा delta V by B तो ये था हमारा strain